आखिर क्या है double mutant coronavirus जो कि भारत में second wave of COVID-19 के लिए responsible है दरसल ये एक ऐसा virus है जो तो coronavirus के मिलने पर बना है पहला coronavirus है E484Q और दुसरा है L452R ये दो coronavirus के strength है इनके मिलने पर एक नया strength बना है जिसको double mutant coronavirus strength कहा गया है तुकि ये पहले के जो strength है ये भी mutation से बने थे coronavirus का genetic metal होता है RNA जिसमें कि उत्परिवर्तन की दर काफी अधिक होती है मतला वो अपने आपको environment में change कर सकता है और ऐसा कहा जाता है कि ये जो नया virus है ये अधिक infection से अधिक संक्रामक है और ये तेज से infection करता है और immune system को ये bypass कर जाता है और आसाने से हमारा immune system उसको पहचान नहीं पाता है इसलिए ये तेज infection करता है और कई cases में ये गंभीर infection भी कर सकता है हालनकि अभी तक इसको जो है वो बहुत गंभीर virus की श्रेणी में नहीं रखा गया है लेकिन तब भी ये alarming है